अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हमने किस तरह ऑर्डर को प्रोसेस करना है। जब हमारे पास ऑर्डर आ जाता है तो उसको अब हमने प्रोसेस किस तरह करना है, कस्टमर को डिलीवर किस तरह करना है। मैं आपको यहाँ पर एक बात बताता जाऊँ। देखें, प्रोडक्ट हंटिंग, सोर्सिंग, उसके बाद shopify का स्टोर बनाना, उस प्रोडक्ट को लिस्ट करना और उसकी एडवर्टाइजमेंट करना फेसबुक पर, टिकटॉक पर, जिधर भी करनी है, ये सारा काम एक साइड पर, मतलब जब हमारे पास ऑर्डर आता है और उसके बाद ऑर्डर को कस्टमर तक डिलीवर करना, ये एक साइड पर। ये मतलब कस्टमर तक ऑर्डर डिलीवर करना इस वक्त पाकिस्तान के अंदर काफ़ी डिफ़िकल्ट है। इसके अंदर बहुत ज़्यादा चैलेंजेस हैं, क्योंकि पाकिस्तान की लॉजिस्टिक्स इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो इस वजह से हमें इसके अंदर काफ़ी चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है। तो मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा जिससे इंशाल्लाह आप इजीली अपने हर ऑर्डर को कस्टमर तक डिलीवर कर सकेंगे। अब ऑर्डर तो हमने रिसीव कर लिया, अब इसको प्रोसेस किस तरह करना है। हमने एक प्रोडक्ट सेलेक्ट की थी, उसके ऊपर एड्स चलाए, कस्टमर हमारी वेबसाइट पर आया, उसने ऑर्डर कर दिया, ठीक है। अब इसको कस्टमर को डिलीवर कैसे करना है, तो इसके मैं आपको स्टेप्स बताता हूँ। जब आप हंटिंग कर लेंगे, प्रोडक्ट को फाइनलाइज कर लेंगे, तो उसके साथ साथ ही आपने अपना COD का अकाउंट ओपन करना है। ये कुछ कोरियर कंपनीज हैं जो कि मैं आपको रिकमेंड करूँगा। COD से मुराद कैश ऑन डिलीवरी अकाउंट होते हैं जो कि आपको एक कोरियर कंपनीज के साथ ओपन करने होंगे। अब जो रिकमेंडेड कोरियर कंपनीज हैं उनमें TCS है। TCS एक ऐसी कंपनी है जिसको हर बंदा जानता है, हर बंदे को पता है कि TCS के ज़रिए से हमारे पास पार्सल आते हैं, तो ये ज़्यादा मशहूर है। आप एक इनके साथ अकाउंट ओपन कर लें, उसके बाद लेपर्ड के साथ कर लें और तीसरा आप ट्रैक्स के साथ कर लें। ये तीन कोरियर कंपनीज मेरी तरफ से रिकमेंडेड हैं। आप इनके साथ अकाउंट ओपन कर लें और कस्टमर को ऑर्डर इनके ज़रिए डिलीवर करें, इंशाल्लाह आपकी डिलीवरीज कंफर्म होंगी। अच्छा, अब अकाउंट कैसे ओपन करना है, बात यह आती है कि हमने COD का अकाउंट कैसे ओपन करना है। आपने अपने नियरेस्ट कोई भी ब्रांचेस जो है ना, TSCS की, लेपर्ड की, इनकी ब्रांच में चले जाना है। वहाँ पर आपने उन्हें कहना है कि हमने COD का अकाउंट ओपन करना है, तो वो आपके लिए ये अकाउंट ओपन करवा देंगे, ठीक है। कुछ थोड़ी सी रिक्वायरमेंट्स होती हैं उनकी, मतलब आईडी कार्ड की कॉपी आपसे लेंगे, एक स्टम्प पेपर पर एक अंडरटेकिंग आपसे लिखवाएंगे और कुछ और थोड़ी सी रिक्वायरमेंट्स हैं वो आपने फुलफ़िल करनी है, आपका सीओडी का अकाउंट ओपन हो जाएगा। ये online भी ओपन होता है, आप online भी कर सकते हैं, लेकिन मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप अपनी नियरेस्ट ब्रांच में चले जाएं, वहां पर आप इजीली अपना अकाउंट ओपन करवा लेंगे, ये सबसे बेस्ट रहेगा। जब आपका कोरियर कंपनीज के साथ अकाउंट ओपन हो गया, तीनों के साथ आप कर लें। अब नेक्स्ट स्टेप आता है कि हमने अपनी एडवर्टाइजमेंट स्टार्ट कर ली, हमारे पास ऑर्डर आ गए। जब आपके पास ऑर्डर आ जाता है, ठीक है, आपने उसको डायरेक्ट शिप नहीं करना। अब मेरे पास फॉर एग्जांपल दिन का 100 ऑर्डर आ गया, तो मैंने इस तरह नहीं करना कि वो 100 का 100 उठाया और पैक किया और शिप कर दिया, नहीं। आपने फर्स्ट ऑफ ऑल उस ऑर्डर को कंफर्म करना है कस्टमर से जिसने ऑर्डर प्लेस किया था, ठीक है। मैं आपको यहाँ से समझा लेता हूँ स्टोर से, ये एक डमी स्टोर है, इससे मैं आपको गाइड करता हूँ। फॉर एग्जांपल ये एक बंदे ने ऑर्डर किया मेरे पास, ये उसका ऑर्डर मेरे पास आ गया, ठीक है। अब ये देखें, इस बंदे ने अपना फ़ोन नंबर यहाँ पर दिया हुआ है, नाम भी इसका है। तो आपने फर्स्ट ऑफ ऑल इस बंदे को कॉल करनी है, ठीक है। इसका नंबर यहाँ से उठाएं, इसको कॉल करें। कॉल करके आपने इससे ऑर्डर को कंफर्म करना है। अब कंफर्म किस तरह करना है उसकी भी कुछ स्टेप्स हैं, वो स्टेप्स मैं आपको बताता हूँ। जो जब आप कॉल करेंगे तो कॉल के ऊपर पहला तो यही आ गया, आपने सलाम करना है, उसके बाद नेक्स्ट अपना इंट्रोडक्शन करवाएं। इंट्रोडक्शन से मुराद ये आपने ये बात करनी है कि मैं फलां स्टोर से ABC या XYZ store से बात कर रहा हूँ, आपने हमारी वेबसाइट्स पर फलां प्रोडक्ट का ऑर्डर प्लेस किया था, तो मैं उस ऑर्डर को कंफर्म करना चाहता हूँ कि क्या इस ऑर्डर को हम भेजें या ना भेजें, ठीक है। आपने डायरेक्ट ये कंफर्मेशन उससे पूछनी है, उससे ये नहीं कहना कि अपना एड्रेस कंफर्म करवा दें। आपने डायरेक्ट पहली बात पर मतलब सलाम के बाद अपना इंट्रोडक्शन करवा कर आपने ये बात कहनी है कि आपने हमारी वेबसाइट पर इस प्रोडक्ट का ऑर्डर प्लेस किया था। आपने प्रोडक्ट का नाम भी बताना है कि इस प्रोडक्ट का ऑर्डर आज प्लेस किया था, कल प्लेस किया था, टाइम आप लोगों ने यहाँ से देख लेना है, ठीक है, किस टाइम पर कस्टमर ने ऑर्डर प्लेस किया था, ठीक है, उसके मुताबिक फिर आपने उससे बात करनी है और कहना है कि आप अब ये कंफर्म कर दें कि हम इसको भेजें या ना भेजें। अगर वो कहता है कि आप इस ऑर्डर को कंफर्म कर दें और भेजें, ठीक है, नेक्स्ट फिर आपने क्या करना है, नेक्स्ट आपने ये करना है, ठीक है हम आपको आपका ये ऑर्डर आज शिप कर देंगे, काइंडली अपना एड्रेस एक दफ़ा कंफर्म कर दें। अब आपने अपने स्टोर में यहाँ पर देखना है, यहाँ पर तो मतलब एड्रेस नहीं पड़ा हो ना, यहाँ पर जो एड्रेस उसने दिया होगा ना, आपने वो पूरा एड्रेस उसे बताना है कि क्या ये वाला एड्रेस करेक्ट है या नहीं है, या इसके अंदर मजीद कुछ आप एडिशन करवाना चाहते हैं तो वो बता दें।
अगर वो कहता है हाँ जी ये एड्रेस जो मैंने दिया था ये बिल्कुल करेक्ट है, आप इसी पर शिप कर दें, लेकिन आपने यहाँ पर फिर भी रुकना नहीं है, आपने उससे कहना है ठीक है हम ये इसी एड्रेस पर भेज रहे हैं, लेकिन आप काइंडली अपने घर के इर्द गिर्द कोई मशहूर जगह बता दें, मतलब ये बता दें आपका घर मेन रोड पर है, आपके घर के करीब कोई मस्जिद है, कोई स्कूल है, किसी गली मोहल्ले का कुछ ना कुछ ऐसा बता दें जिससे ताकि कोरियर वाला इजीली आपके घर तक पहुंच जाए, ठीक है। तो ये चीज़ आपने उससे कॉल पर पूछनी है। आपने कॉल पर उसे कहना है कि काइंडली आप अपना नियरेस्ट कोई ऐसी फेमस चीज़ बता दें जिससे इजीली कोई दुकान है आपके घर के पास सामने या अपोजिट कहीं पे, ठीक है, उसका हवाला दे दें ताकि कोरियर वाला आपके घर तक इजीली पहुंच जाए। या आपका उनका घर देख लें, अगर किसी शहर में है तो फिर गली मोहल्ले का वो नंबरिंग जो होती है, स्ट्रीट एड्रेस, हाउस नंबर, वो आप पूछ लें। लेकिन मोस्टली पाकिस्तान में ये स्ट्रीट एड्रेस और ये तो सिर्फ शहरों में है, साइड एरिया में, विलेजेस में तो ये नहीं होता। तो आप लोगों ने बस ये सिचुएशन को देखकर उससे ये क्वेश्चन पूछने हैं, ठीक है। उसके बाद सिटी का नाम कंफर्म कर दें कि आप किस शहर के रहने वाले हैं, ठीक है। जो शिपमेंट्स होती हैं ना सिटी वाइज ये शिप होती हैं, ठीक है। ये मतलब फॉर एग्जांपल एक बंदा पेशावर से है या इस्लामाबाद से है या पेशावर से है, तो उसके साइड के साथ बहुत सारे एरियाज जुड़ते हैं, तो मेन जो सिटी होगा वो पेशावर ही होगा उसका, ठीक है। आगे वो किसी थोड़ा सा साइड एरिया में रहता है, लेकिन वो सिटी जो मेंशन करवाएगा वो पेशावर करेगा, ठीक है। अच्छा, डिस्ट्रिक्ट तहसील पूछ लें। उसके साथ साथ चौथी जो बात आएगी, जो फोर्थ स्टेप आपका आ जाएगा वो ये आएगा, आपने उससे ये कंफर्म करना है कि काइंडली ये बता दें कि आपके उधर किसकी सर्विस है, मतलब लेपर्ड वाले की सर्विस आपके घर आती है आपके उस शहर में गली मोहल्ले तक, मतलब कौन सा कोरियर वाला आता है, TCS वाला आता है, ट्रैक्स आता है, इनमें से मतलब कंफर्म कर लें कौन सी कोरियर सर्विस आपके पास अवेलेबल है। ये कस्टमर से आपने लाजमी पूछना है। अगर वो कहते हैं कि मेरे पास जो जिस सर्विस का आप वो नाम लेते हैं तो उसके ज़रिए फिर आपने शिप कर देनी। अगर वो TCS का कहते हैं तो TCS से भेज दें, लेपर्ड का कहते हैं तो उससे भेज दें। बाकी भी आप कोरियर कंपनीज के साथ अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जिस मैं सजेस्ट ही करूँगा सबके साथ बल्कि कर दें। रिकमेंडेड जो है वो तो मैंने आपको पहले बता दी है, वजह ये है कि ये इनकी डिलीवरी कंफर्म होती है, ये ऑर्डर को डिलीवर करते हैं। बाकी कोरियर कंपनीज का मैं इतना ख़ास कुछ नहीं कह सकता, मैंने इनके साथ काम किया तो मेरा अच्छा एक्सपीरियंस रहा है, तभी मैं आप सबको भी ये रिकमेंड कर रहा हूँ। तो जिस कोरियर कंपनी का वो कहें उसके ज़रिए फिर आप शिप कर दें, ठीक है। और दूसरा, अगर वो कहते हैं कि हमारे उधर कोरियर कंपनी नहीं है तो फिर आप पाकिस्तान पोस्ट के ज़रिए उसको भेज सकते हैं प्रोडक्ट। अच्छा, डिलीवरी टाइम उसको कॉल के ऊपर ही बता दें, ये आपका 3 to 5 days रहेगा डिलीवरी टाइम। और साथ ही साथ उसको ये भी बता दें कि आपने अपना नंबर ऑन रखना है, कोरियर वाला आपको कॉल करेगा, आपने उसकी कॉल उठानी है और अपना पार्सल उससे रिसीव कर लेना है, ठीक है। ये उसको एडवाइस कर लेनी है। जब आपकी ये सारी बातें होगी, 6 स्टेप में एक दफ़ा फिर फाइनल कंफर्मेशन कर लें। फाइनल कंफर्मेशन के अंदर आप उससे ये कहें कि भाई देखें, हम ये ऑर्डर जहाँ से आज भेज रहे हैं, आप एक दफ़ा फिर कंफर्म कर दें, ऐसा ना हो कि ये आपके पास पहुँचे और आप इसको लेने से इनकार कर दें, तो इसमें हमारा नुकसान होगा, हमें डिलीवरी चार्जेस पड़ते हैं तो इसमें हमारा नुकसान होता है, ठीक है। जब आप कॉल बंद करने से पहले एक दफ़ा फिर ये कह देंगे ना, तो आपका ऑर्डर 100% कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। और वो बंदा फिर ज़रूर आपसे आपका ऑर्डर रिसीव करेगा। तो ये कुछ स्टेप्स थे जिनको आपने फॉलो करना है, ठीक है। अब बात आती है, आपने ऑर्डर कंफर्म कर लिया, ठीक है, ऑर्डर आपका कंफर्म हो गया। अब फॉर एग्जांपल इसी बंदे ने आपका ऑर्डर कंफर्म कर लिया था। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप ये काम करें कि इसका नंबर आप अपने पास सेव कर लें। सेव करना है इस ऑर्डर नाम से, जैसे 1015 इसका ऑर्डर नंबर है ना, तो आपने इसको इससे सेव करना है, नाम से सेव नहीं करना, ऑर्डर नंबर से आपने इसको सेव कर लेना है अपने मोबाइल में, ठीक है। अब ये देखिए, जो बंदा आपको ऑर्डर प्लेस करता है वो फेसबुक से या टिकटॉक से करते हैं, हम दो ही जगहों पर अपनी एडवर्टाइजमेंट करते हैं, तो उस बंदे को उस नंबर पर व्हाट्सएप भी ज़रूर होता है, तो आप उसका नंबर सेव कर लें, वो आपके पास व्हाट्सएप पर भी आ जाएगा। अब आपने जब उसका ऑर्डर शिप कर दिया, डिलीवर कर दिया, तो आपने क्या करना है, उसकी ट्रैकिंग आईडी उठानी है और यहाँ पर फुलफिल पर आपने क्लिक करना है, यहाँ पर उसकी ट्रैकिंग आईडी डाल देनी है, ठीक है, और इसको फिर आपने फुलफिल कर लेना है। शिपिंग कैरियर आप इधर मेंशन कर दें, अदर ही कर लें, लिपिड या वो नहीं आएगा इधर यहाँ पर, और इसको फुलफिल कर लें। साथ ही साथ जब अदर करेंगे तो इधर देखें वो ट्रैकिंग का यूआरएल भी आपको ऑप्शन दे रहे हैं ना, तो आपने क्या करना है, इधर हमारे पास ये ऑप्शन होती है लियोपर्ड, ये लियोपर्ड ट्रैकिंग की ये वेबसाइट है, यहाँ पर वो अपनी ट्रैकिंग आईडी डालेगा ना तो इजीली वो अपने ऑर्डर को ट्रैक कर सकते हैं। तो इसका लिंक भी आप लोग कॉपी करें और ये भी आप यहाँ पर मेंशन कर दें, यहाँ पर डाल दें और ऑर्डर को फुलफिल कर लें। इससे उसके पास एक मेल चली जाएगी या फिर उसके फ़ोन पर ये एक मैसेज चला जाएगा, ठीक है। तो बेहतर ये है, मैं आपको सजेस्ट करूँगा, आपने ये करना है, एक तो आपने यहाँ से फुलफिल कर लिया, ठीक है। उसके साथ साथ यही सेम चीज़ आप उसके व्हाट्सएप पर भी सेंड कर दें, व्हाट्सएप नंबर पर जो आपने इससे सेव किया होगा, ठीक है, आप उसके ऊपर भी भेज दें। आप बताएं कि आपने ये हमारे पास ये ऑर्डर प्लेस किया तो ये कंफर्म कर लिया और हमने इसको आज यहाँ से शिप कर लिया है, और उसके अंदर आप ट्रैकिंग आईडी जो भी होगी उसकी, ठीक है, जो आपको रिपोर्ट प्रोवाइड करेगा, और साथ में ट्रैकिंग URL ये आप उसको व्हाट्सएप पर भी भेज दें। अब जब आपने ये चीज़ भेज दी, उसके बाद 2 दिन के बाद आपने फिर ये आज के जो ऑर्डर्स होंगे इन सबको आपने दोबारा ट्रैक करना है, ठीक है। आपने ये दोबारा ट्रैक करना है और चेक करना है कि कौन कौन से डिलीवर हुए, कौन कौन से डिलीवर नहीं हुए। उनमें से जो जो डिलीवर हुए होंगे ना, उन सबको आपने, वो तो चले ठीक हो गए, गुड हो गए, जो डिलीवर नहीं है, पेंडिंग में है या अराइव्ड एट स्टेशन है, तो आप कस्टमर को इन्फॉर्म कर दें। या जो पेंडिंग में चले गए हैं ना, उधर आपके पास लिपोर्ट की वेबसाइट पर जाएंगे ना, वहाँ पर आपके पास सारा रिकॉर्ड आ रहा होता है, कौन कौन से ऑर्डर डिलीवर हो गए, कौन से पेंडिंग में। जो पेंडिंग में होंगे ना, आप एक तो कस्टमर को इन्फॉर्म कर दें कि आपका ऑर्डर आपके स्टेशन पर पहुंच गए और वो पेंडिंग में है, आपने काइंडली अपना फ़ोन नंबर ऑन रखना है, कोरियर वाला आपको कॉल करेगा, आपने अपना ऑर्डर वहाँ से रिसीव कर लेना है, वो जिधर का भी कहते हैं, या उसके ऑफिस जाना पड़ेगा या फिर वो आपके घर डिलीवर कर देगा। अगर सर्विस उस एरिया में ना हुई जहाँ पर कस्टमर का घर है, तो फिर वो ऑफिस से जाकर खुद कलेक्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो आपने यहाँ से अगर वो एक दिन चेक करें पेंडिंग में, दूसरे दिन फिर वो उसका टिकट ओपन कर लें, ठीक है, केस ओपन कर लें, ताकि केस आप ओपन कर लेंगे तो उसका फ़ायदा ये होगा, जब आपका केस ओपन हो जाएगा ना, तो फिर वो कस्टमर को ज़रूर डिलीवर करेंगे, और साथ ही साथ वो आपको एड्रेस भी बता देते हैं कि किस जगह पर ये वाला ऑर्डर है, कौन से ऑफिस में है, लोकेशन वगैरह भी बता देते हैं, और वही आप कस्टमर को भी इन्फॉर्म कर दें। तो ये एक सारा तरीका है कि किस तरह आपने ऑर्डर को फुलफिल करना है। अच्छा, इसके साथ साथ कुछ और चीज़ें हैं वो भी मैं आप लोगों को बता दूं। वो ये है कि आपने ये कैश ऑन डिलीवरी की जो एप्लीकेशन इंस्टॉल की होगी, ठीक है, COD की, इसको आपने गूगल शीट के साथ इंटीग्रेट करवा लेना है, ताकि आपके पास जितने भी ऑर्डर्स हैं वो बैग के ऊपर आपके पास गूगल शीट के अंदर ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड हो जाएं, ठीक है। एक मिनट, ये ओपन हो जाए, मैं आपको फिर बताता हूँ।
ये गूगल शीट में चले जाएं, यहाँ पर आप लोगों ने इसको साइन इन करना है और इंटीग्रेट करवा लेना है गूगल शीट के साथ। जब आप इसको गूगल शीट के साथ इंटीग्रेट करवा लेंगे तो आपके सारे ऑर्डर बैक के ऊपर गूगल शीट के अंदर रिकॉर्ड होते जाएंगे। तो फिर वहाँ से मैं आपको बता देता हूँ, ये इस तरह आपके पास बैक के ऊपर आते जाएंगे सारे ऑर्डर्स, ठीक है। तो आप फिर इजीली यहाँ से ना आप इन ऑर्डर्स को मतलब यहाँ से फ़ोन नंबर भी ले सकते हैं और फिर इस बंदे का एड्रेस अगर करेक्ट करना है तो इजीली यहाँ से आप करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ये सारा तरीका हो गया कि आप लोगों ने किस तरह ऑर्डर को प्रोसेस करना है। अब हम चलते हैं, मैं आपको लेपर्ड की वेबसाइट्स का थोड़ा आइडिया दे देता हूँ कि वहाँ से हमने किस तरह शिपमेंट्स करनी है, किस तरह मतलब ऑर्डर बुक करना है, ठीक है। आपने ये लेपर्ड की जो आपके पास क्रेडेंशियल्स होंगी आपको ये प्रोवाइड कर देंगे जब आप उनके साथ अकाउंट ओपन करेंगे। तो ये आपकी एक प्रोफाइल होगी, इस पर आपने आ जाना है। यहाँ पर आकर आपने देखें बुक का पैकेट नहीं करना, ये यहाँ से फिर आप सिंगल सिंगल ऑर्डर करेंगे ना, आपने मैनेज बुक पर जाना है। उसकी वजह यह है कि हमने बल्क में बुकिंग करनी होती है, हमारे पास एक ऑर्डर तो नहीं होता, 400 ऑर्डर्स होते हैं या इससे भी ज़्यादा होते हैं, तो फिर वो एक एक ऑर्डर को आप कैसे बुक करते रहेंगे, वो बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। तो मैनेज बुक का पैकेट पर जाएं, यहाँ पर जाने के बाद आपने करना है इंपोर्ट पैकेट्स पर क्लिक करना है और फर्स्ट ऑफ ऑल आपने यहाँ से ये सैंपल डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। ये सैंपल आप लोगों ने अपने पास डाउनलोड कर लेना है और इसके अंदर जो तरीका बताया हुआ है उसके मुताबिक आपने फिर सारा डेटा इंटर करना है। वो मैं आपको गाइड करता हूँ क्या क्या करना है इसके अंदर। अच्छा, अब ये देखें, यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास आ गया शिपर नेम। आपने अपने स्टोर का नाम यहाँ पर मेंशन कर देना है, जो भी आपका स्टोर होगा, ठीक है, वो आप लोगों ने मेंशन कर लेना है। उसके बाद शिपर का फ़ोन नंबर, आपने अपना फ़ोन नंबर देना है, ठीक है। शिपर एड्रेस, आपका जो भी एड्रेस है वो आपने इधर मेंशन कर लेना है। उसके बाद आपकी जो ईमेल है वो आपने मेंशन कर देनी है। ओरिजिन सिटी, कहाँ से आप लोग शिप कर रहे हैं वो आपने यहाँ पर मेंशन कर देना है। अब ये वाला जो डेटा है ना, ये आपने यहाँ से नीचे साथ पर कॉपी पेस्ट कर लेना है। एक में आप इंटर करें, फिर सब कॉलम्स में अंदर आप उसको कॉपी पेस्ट कर लें।
यहाँ पर कंसाइनी नेम मतलब आपके कस्टमर का नाम क्या है वो आपने मेंशन करना है। उसके बाद कंसाइनी ईमेल्स, उसकी ईमेल क्या है वो आपने लिखनी है। फिर कंसाइनी का फ़ोन नंबर क्या है, वो जो फ़ोन नंबर है उसने वहाँ पर दिया होगा वहाँ से उठाना है और यहाँ पर एंटर कर देना है। कंसाइनी का एड्रेस क्या है, अब वो जो एड्रेस उसने दिया था उसके अंदर कुछ एडिटिंग भी करवाई है तो आप उसको पूरा प्रॉपरली इधर लिखेंगे जो भी एड्रेस उसने दिया होगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास डेस्टिनेशन सिटी, मतलब किस शहर में आप लोगों ने इस ऑर्डर को शिप करना है। अच्छा, यहाँ पर आपने एक चीज़ का खास ख्याल रखना है, वो ये करना है कि ये जो डेस्टिनेशन सिटी है ना, जैसे फॉर एग्जांपल ये लाहौर है, ठीक है, तो आप इसको यहाँ से कॉपी करें, ये ओवरनाइट में आ जाए, यहाँ पर आपने करना है कंट्रोल F control V और फाइंड। अब ये देखिए जो स्पेलिंग यहाँ पर लाहौर के हैं वो वहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। आपने यहाँ से लाहौर को कॉपी करना है, ठीक है, ये जो है इसको कॉपी करना है आपने और ये आपने इधर पेस्ट करना है। अगर आप इसी स्पेलिंग्स के साथ लेकर जाएंगे ना तो ये आगे वो शीट जब आप अपलोड करेंगे ना तो वहाँ पर आपके लिए इश्यू आएगा। तो आपने ये डेस्टिनेशन सिटी में यहाँ पर ये सिटी का नाम जो है ना, इन्होंने जो इधर सिटी नेम जिस तरह की हुई है ना, इसके मुताबिक ये आपने इस तरह कॉपी करना है, वहाँ पर पेस्ट करना है, क्योंकि इसकी जो प्रोग्रामिंग है ना वो इन नाम से हुई है और ये स्पेलिंग्स जो है ना ये वाले आपने इंटर करने हैं। तो बेहतर यही है कि आप शहर का नाम सर्च करें और यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर डेस्टिनेशन सिटी में पेस्ट कर लें। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट कॉलम में आप लोग इंटर करेंगे जो पेमेंट आपने कस्टमर से कलेक्ट करनी है वो पेमेंट आप लोग इंटर करेंगे। यहाँ पर आपने जो डिलीवरी के चार्जेस होंगे वो भी अपनी अमाउंट में पहले ही ऐड कर देने हैं। फॉर एग्जांपल आपकी प्रोडक्ट अगर 1000 रुपये की है तो डिलीवरी चार्जेस अगर 1050 है तो आपने 1050 ही यहाँ पर एंटर करने हैं, ठीक है। तो अगर 1000 की बेचनी है तो डिलीवरी चार्जेस उसमें आपने एडजस्ट करने हैं, वो ऐसा नहीं है कि इलादा आप करेंगे, तो आपने डिलीवरी के चार्जेस इसी में एडजस्ट करने और टोटल अमाउंट यहाँ पर लिखनी है जो आपने कस्टमर से लेनी है। उसके बाद बुक टेक्ड ऑर्डर, मतलब ये जो ऑर्डर आईडी हमारी अपनी होती है यहाँ पर जो हमें दी जाती है ये वाली, ये जो ऑर्डर आईडी होती है ना ये आप लोगों ने यहाँ पर मेंशन कर लेनी है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट आपकी प्रोडक्ट का नाम आ गया, ठीक है, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन आ गई, यहाँ पर आप वो प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन मेंशन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लोगों ने यहाँ पर एक काम और भी करना है, प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन मेंशन करें, साथ आप ये चीज़ भी लाजमी मेंशन करें, अगर आपकी प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी है तो आप यहाँ पर ये भी मेंशन कर सकते हैं customer can check product before payment, ठीक है। तो इससे फ़ायदा ये होगा कि आपके रिटर्न के चांसेस कम हो जाएंगे। कस्टमर अगर प्रोडक्ट को कंफर्म करते हैं, बाज़ दफ़ा हमने यहाँ पर अगर नहीं लिखा होता ना कि, तो फिर वो कोरियर वाला जो है ना कस्टमर को मतलब पार्सल ओपन नहीं करने देता, वो कहता है पेमेंट करो बस, उसके बाद तुम जानो तुम्हारे काम जाने। तो पाकिस्तान के अंदर फिर वो कस्टमर बड़ा डाउट में रहता है। तो बेहतर यही है कि आप ये मेंशन कर दें कि कस्टमर हमारे पार्सल को ओपन कर सकता है पेमेंट से पहले, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों ने ये चीज़ मेंशन कर लेनी है कि कस्टमर चेक कर सकते हैं हमारी प्रोडक्ट को, ठीक है। उसके बाद आपकी प्रोडक्ट का जो वेट है वो आपने मेंशन कर लेना है। शिपमेंट टाइप्स जो है वो आपने हमेशा ओवरनाइट लिखनी है, ठीक है। और नंबर ऑफ पीसेस 1 है 2 है जो भी है आपने वो इधर मेंशन कर लेने हैं। रिटर्न सिटी मतलब देखें कस्टमर ने अब प्रोडक्ट को रिसीव नहीं किया, कस्टमर ने कहा कि या उसने रिसीव नहीं किया, वो अवेलेबल नहीं था, या उसका एड्रेस नहीं मिला, या उसका नंबर नहीं मिला, तो फिर ये TCS वाले लेपर्ड वाले ये रिटर्न कर देते हैं ना। आपने रिटर्न सिटी यहाँ पर मेंशन कर लें, आप किस सिटी में रिटर्न करवाना चाहते हैं अपनी प्रोडक्ट को, और रिटर्न एड्रेस भी आप लोगों ने यहाँ पर मेंशन कर लेना है। तो ये सारा तरीका है कि आपने एड्रेस ये चीज़ें यहाँ पर किस तरह एंटर करनी है। अब जब आप लोगों ने यहाँ पर सारा डेटा एंटर कर दिया, उसके बाद आप लोगों ने आ जाना है अपनी लेपर्ड की वेबसाइट्स पर, और यहाँ से फिर आपने वही वाली शीट आप लोगों ने अपलोड कर लेनी है। ये अटैच पर क्लिक करें और यहाँ से वो शीट आप लोग कॉपी कर लें, ठीक है, अपलोड कर लें। तो अपलोड करेंगे तो आपके पास ये फिर कंप्लीटली वो हो जाएगा, इधर अपलोड हो जाएगी। फिर आपने जनरेट लोड शीट पर क्लिक करना है। जब आप जनरेट लोड शीट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये इस तरह की शीट आ जाएगी, ठीक है। अब आपका क्या स्टेप है? अब आपका ये स्टेप है कि आपने ये इसका प्रिंट निकालना है और ये एक एक यहाँ से इस तरह काट कर हर पार्सल के ऊपर जो फ्लायर्स होते हैं, फ्लायर्स के अंदर जगह बनी होती है, वहाँ पर आप लोगों ने इसको डाल देना है, ठीक है। और ये एट the end 3 form होंगे, ये आप इसमें से 2 फॉर्म ले जाएं अपने साथ उधर जब आप डिलीवरी करने जाएंगे या जो बंदा आपसे उठाने आएगा, ठीक है, शिपमेंट्स उठाने आएगा, तो आपने क्या करना है, उसको ये फॉर्म देने हैं, इसके ऊपर आपने साइन और स्टैंप उससे लेनी है, ठीक है। और ये आपने काट कर अपने उसके अंदर डाल देना है फ्लायर्स के अंदर हर। तो इस तरह फिर आपकी शिपमेंट्स वहाँ से निकल जाएगी। अब जब आपकी शिपमेंट निकल गई तो आपने क्या करना है, ये ट्रैकिंग यहाँ से कॉपी करनी है और अपने shopify के स्टोर पर आना है और फिर वही वाला तरीका जो मैंने अभी बताया था, फुलफिल पर क्लिक करें और यहाँ से पर ट्रैकिंग आईडी डालें, इधर वो ट्रैकिंग का लिंक डाल दें और इसको फुलफिल कर दें, ठीक है। और साथ ही साथ आप लोगों ने ये करना है कि आप लोगों ने इस बंदे को व्हाट्सएप पर भी नोटिफाई करना है, ठीक है। अब उसका फ़ायदा ये होगा कि आपकी डिलीवरीज कंफर्म हो जाएंगी। अब जब आपका ऑर्डर शिप हो गया, सब कुछ हो गया, हमने कर लिया। अब नेक्स्ट ये है कि आपने आज जो ऑर्डर शिप किए हैं ना, आज जो शिप किए हैं, इनको आपने हर 2 दिन के बाद फिर चेक करना है। कल नहीं, परसों नहीं, उससे आगे तीसरे दिन आप लोगों ने इसको लाजमी चेक करना है। और साथ ही साथ डेली ये शिपर एडवाइस लाजमी चेक करनी है आप लोगों ने। शिपर एडवाइस के अंदर आप लोगों ने ये देखना है कि कौन कौन से ऑर्डर पेंडिंग में पड़े हैं। जो पेंडिंग में पड़े हैं उन कस्टमर के साथ कांटेक्ट करें और उस ऑर्डर को दोबारा री अटेम्प्ट करवाएं और डिलीवर करवाएं, ठीक है। ये आपने खुद करना है ये सारे काम। मैंने आपको बताया ना कि सारा काम एक साइड पर, मतलब ऑर्डर लेने तक ये एक साइड और ऑर्डर लेने के बाद इसको कस्टमर के घर तक डिलीवर करना ये एक साइड, ठीक है। तो आप लोगों ने फिर यहाँ से इस ऑर्डर को, अब ये देखें ये पेंडिंग में पड़े हैं, तो आपने यहाँ से इधर पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आपने इस कस्टमर को कॉल करनी है, ये नंबर भी इसका यहाँ पर मेंशन है। आपने इसको कॉल की, कॉल करने के बाद अब इसने कहा कि हाँ जी मैं अब अवेलेबल हूँगा। इससे टाइम भी पूछ लें किस टाइम आप अवेलेबल होंगे ताकि आपको आपका ऑर्डर डिलीवर कर दें। तो वो जो बात आपकी कस्टमर के साथ होगी वो सारी यहाँ पर लिखें, उसका नंबर लिखें और इसको री अटेम्प्ट करवा लें, ठीक है। अगर कस्टमर कहते हैं नहीं मैंने नहीं लेना, बस वो ऑर्डर कैंसिल कर दो, तो आप इसको यहाँ से रिटर्न कर दें और कह दें कि ये प्रोडक्ट हमें रिटर्न कर दें, ठीक है। तो ये शिपर एडवाइस आप लोगों ने लाजमी चेक करनी है। फिर भी आपका कोई ऑर्डर डिलीवर नहीं होता तो आपने ये स्पॉट टिकट पर जाना है और उनके साथ केस ओपन कर लेना है, ठीक है, कि हमारा ये ऑर्डर आप डिलीवर करवा लें। कोई शिपमेंट्स कहीं पे रुकी हुई है तो आपने यहाँ से टिकट ओपन करके अपनी शिपमेंट्स को डिलीवर करवाना है। तो ये सारा एक कंप्लीट मेथड था कि किस तरह आप लोगों ने ऑर्डर को कंफर्म करना है और उसको डिलीवर करना है। इसके बाद जब आपकी ऑर्डर डिलीवर्ड हो गए, नेक्स्ट आपका जो स्टेप आता है वो ये आता है कि अब आप लोगों ने पेमेंट कैसे लेनी है लेपर्ड वालों से। वो मैं आप लोगों को मेल बता दूंगा, उस पर आपने मेल करनी है, अपना नाम, अकाउंट नंबर और अपना जो अकाउंट होता है वो आपने मेंशन करना है, तो वो ये आपके अकाउंट में पेमेंट कर देंगे।
तो इसी तरह TCS का भी यही सेम प्रोसेस होता है, थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है, इतना खास नहीं होता। ट्रैक्स का भी इसी तरह होता है, ठीक है, थोड़ा बहुत इनमें डिफरेंस होता है, ज़्यादा नहीं होता। तो आप लोग जो है ना इसको आपने बस फॉलो करना है, ये जो स्टेप्स मैंने बताए कि किस तरह ऑर्डर प्रोसेस करना है। फिर भी आपका कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट्स में पूछें, हमारे ग्रुप्स में पूछें, Ecom Guiders का ग्रुप लाजमी ज्वाइन करें, वहाँ पर क्वेश्चन पूछें, मैं इंशाल्लाह आप सबको गाइड करता रहूँगा। और काफ़ी पोटेंशियल है Pakistani e-commerce industry के अंदर, चैलेंजेस भी हैं लेकिन कोई इशू भी नहीं है। चैलेंजेस को हम सॉल्व करेंगे, जो भी हमारे सामने मसले मसाइल आएंगे इनका हल हम निकालेंगे। तो आप सब ने क्वेश्चन पूछते रहना है, तो इंशाल्लाह मैं आप सबको गाइड करता रहूँगा। Thank you ji.